बस्तर की चित्रकोट विधानसभा क्षेत्र खास है क्योंकि वहाँ से दीपक बैज चुनाव लड़ रहे हैं। बीजेपी प्रत्याशी हैं, सांसद भी हैं। रोलिंग। बस्तर की चित्रकोट विधानसभा क्षेत्र खास है क्योंकि यहाँ से कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज चुनाव लड़ रहे हैं। यहाँ से न सिर्फ चुनाव लड़ रहे हैं बल्कि सांसद होते हुए भी उन्हें कांग्रेस ने यहाँ से टिकट दिया है। सर, क्या आवश्यकता पड़ी कि एक सांसद को यहाँ से चुनाव लड़वाना पड़ा?
देखिए, तो पार्टी का निर्णय है, हम तो हमेशा पार्टी का निर्णय को स्वागत किए हैं। पहले विधायकता में 2018 में छह महीने के बाद सांसद चुनाव लड़ाए, जीत के आ गए। फिर अभी साढ़े चार साल काम करने के बाद पीसीसी अध्यक्ष मुझे पार्टी ने बनाया, वहां काम कर रहे हैं और फिर अभी विधानसभा लड़ाई। तो पार्टी का आदेश है, पार्टी ने जो निर्णय लिया दीपक बैज के लिए फाइनल है।
लेकिन आपकी पार्टी संकट में भी है, बड़े बड़े आरोप लगाए गए हैं। कल अमित शाह ने अपने घोषणा पत्र के दौरान भी ये कहा कि भूपेश बघेल की नींद अड़ी हुई है और उसके तुरंत बाद ईडी की ओर से ये आया कि 508 करोड़ रुपए छत्तीसगढ़ के चुनाव में लाए गए हैं दुबई से।
देखिए, आरोप तो कोई नया नहीं है, आरोप तो पुराना है। भारतीय जनता पार्टी को चुनाव जीतना है और छत्तीसगढ़ में सबसे ताकतवर नेता मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी हैं। उनको बदनाम करने के लिए तरह तरह के हथकंडे अपना रहे हैं और इस हथकंडे से उनके हाथ में कुछ लगने वाला है नहीं।
आप लोग ये तो कह देंगे कि हथकंडा है, लेकिन जब इतना बड़ा आरोप लगता है तो आम जनता के बीच में एक मैसेज जाता है। पांच तारीख को वोटिंग है, जनता के बीच में आप किस तरीके से मैसेज काउंटर करेंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी, मैंने वही कहा कि भारतीय जनता पार्टी चुनावी हथकंडे अपनाने के लिए जबरन का आरोप प्रत्यारोप लगाया जा रहा है। ईडी, ईडी तो पूरा, ईडी आईटी तो कब से दो साल से यहाँ पे काम कर रही है, वो भी हम पूरी छत्तीसगढ़ की जनता देख रही है। देखिए, इससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। कांग्रेस की सरकार छत्तीसगढ़ में माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के नेतृत्व में बेहतर काम हुआ है, अच्छा काम किया है, जनता को सीधे लाभ मिला इन पांच सालों में और आने वाला समय हम लोग नए विजन के साथ जा रहे हैं, उसका भी सीधा लाभ जनता को मिलने वाला है। इसलिए जनता में इसका कोई फर्क नहीं पड़ने वाला।
कांग्रेस की ओर से, आप लोगों की ओर से इस चुनाव में मुख्य मुद्दे क्या हैं?
कर्जा माफी, कर्जा माफी, बीस कुंटल धान खरीदी, हम एजुकेशन फ्री कर रहे हैं पूरे, पहले से लेके केजी से लेके पीजी तक का, बिजली बिल फ्री, और सिलेंडर माता बहनों के लिए पांच सौ रुपए सब्सिडी। तो इस तरह से
अगले टर्म के लिए क्या वादे हैं?
अगले टर्म का ही वादा है, अगले टर्म का ही वादा है। देखिए, हम लोग पिछले पांच साल के, हम लोग इस पांच साल के, हमारी सरकार के पांच साल के कामों को लेकर हम जनता तक जा रहे हैं और आने वाला समय में हम लोग कौन सा काम करने करने वाले हैं जनता के लिए, उनको लेकर हम जा रहे हैं। तो स्वाभाविक सा है हमारी सरकार के काम को जनता ने देख लिया है।
और बीजेपी जो लगातार भ्रष्टाचार के आरोप लगा रही है, सोनिया जी के एटीएम हैं भूपेश बघेल, इस तरह से आक्रामक होकर के बीजेपी आरोप लगा रही है, तो उसका जो नैरेटिव बन रहा है उससे आप कैसे आप लोग निपट रहे हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ये एक तो बदनाम करके चुनाव लड़ना चाह रही है, नंबर एक, और नंबर दो डरा के चुनाव लड़ना चाह रही है। आप देखेंगे बयान, हम उल्टा लटका देंगे, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। यूपी बिहार नहीं है ये, छत्तीसगढ़ है। डरा के चुनाव नहीं लड़ सकते आप। आप छत्तीसगढ़ की जनता को प्यार से दिल जीत सकते हैं। डरा के चुनाव लड़ रहे हैं भारतीय जनता पार्टी, इसका छत्तीसगढ़ की जनता समझ रही है, जान रही है। देखिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। आप जब देखेंगे, अभी सात तारीख को मतदान है, पहला चरण का बीस सीट, दूसरा तारीख का सत्रह तारीख और सत्रह सात तारीख के बाद आप देखिए कैसा माहौल बनता है पूरे छत्तीसगढ़ में। और छत्तीसगढ़ में इस समय फिर से बड़ी मार्जिन के साथ हम फिर से दोबारा सरकार बनाएंगे।
कितनी सीटें?
पिछले समय अड़सठ सीट जीत कर आए थे, इस समय पचहत्तर प्लस जीत के आ रही है।
और बीजेपी जो दावा कर रही है अपनी जीत का, लगातार ये कह रही है कि हम नेक टू नेक फाइट में हैं।
अब BJP net to net fight में बोल रहे हैं, अब समझ लीजिए कितना बुरी स्थिति में है। उनका घोषणा पत्र देखेंगे आप, पूरा कांग्रेस का फोटोकॉपी है। उनके पास पंद्रह साल की कामों को लेकर जनता पास जाने के लिए कोई काम है नहीं। पंद्रह साल राज करने के बाद भी नंबर वन, नंबर टू आगे क्या करने वाली है, उनके पास कोई विजन ही नहीं है। ना नेता है, ना नियत है, ना वादे हैं, ना इरादे हैं। मतलब पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी छत्तीसगढ़ में नेस्त नाबूद हो चुकी है।
जो प्रदेश अध्यक्ष होता है उस उसके लिए काफी लोग अलग दृष्टिकोण से उसको देखते हैं। क्या आप अपने आप को सीएम पद का दावेदार मानते हैं?
नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, इसमें भी बिल्कुल सहमत नहीं। दीपक बैज छोटे से गांव से उठकर मेहनत करके आया हूं, दो बार का विधायक सांसद, मुझे आला कमान ने प्रदेश अध्यक्ष आज बनाई, जिम्मेदारी दी है। कठिन समय में तीन महीने में काम करने की कोशिश किया हूं और किए हैं, सभी नेताओं को साथ लेकर चले हैं। दूसरा चीज कि आज बड़ी जवाबदारी है और सब मिलकर काम कर रहे हैं। सरकार बनाना हमारा मेन लक्ष्य है। हमारे पास सीनियर लीडर है।
सरकार बन जाती है तो चूंकि आप प्रदेश अध्यक्ष हैं, कोई ब्लूप्रिंट है दिमाग में कि अगली सरकार जो चलेगी उसमें क्या मुख्य ऐसे बिंदु होंगे जिससे छत्तीसगढ़ का विकास हो और इस तरह से विकास हो कि लोग सच में आगे बढ़ सकें?
अभी तो हमारे घोषणा पत्र और आ रही है, आप देख लीजिए हमारा ब्लू प्रिंट पूरा उसमें है।
देखिए, छत्तीसगढ़ में काम करने के लिए हमारे पास एजेंडा भी है, विजन भी है, दोनों है। हम दोनों को लेकर हम चल रहे हैं और बहुत अवसर है। देखिए, बस्तर जैसे क्षेत्र से हम आ रहे हैं, यहाँ बस्तर में काम करने के लिए बहुत सारे अवसर है, छत्तीसगढ़ में काम करने के लिए।
सबसे पहले क्या होगा शुरुआत में ही अगर आप लोग जीत के आते हैं तो?
सबसे शुरुआत पहले कैबिनेट में फिर कर्जा माफी होगा।
पहली कैबिनेट में।
जो हम लोगों ने घोषणा की है उन घोषणाओं को जितने जितने ज्यादा हो सके हम, हमारी सरकार बनेगी, पहली कैबिनेट में ही हमारी सरकार निर्णय लेगी।
बहुत शुभकामनाएं आपको। तो दीपक बैज जो कि कांग्रेस के ऊपर जो बीजेपी आरोप लगा रही है भ्रष्टाचार का, उसका जवाब देते हुए हमारे साथ चित्रकोट विधानसभा के प्रत्याशी विनायक गोयल हैं और बस्तर राज परिवार के राजकुंवर हैं कमल चंद भंज। विनायक जी, आप अकेले लड़ रहे हैं और उधर एक ही आदमी में कई आदमी हैं, पीसीसी अध्यक्ष हैं, सांसद हैं, क्या कहेंगे, मंत्री भी हैं वो, किस तरीके से उनका मुकाबला कर रहे हैं?
जी सर, देखिए क्या है मुकाबला भारतीय जनता पार्टी संगठन के साथ, युवाओं के साथ, कार्यकर्ताओं के साथ, और जनता के साथ, ये सभी के साथ मिल के लड़ रहे हैं। क्योंकि पीसीसी अध्यक्ष अगर दीपक बैज जी हैं तो मैं मंडल अध्यक्ष हूँ, अध्यक्ष अध्यक्ष लड़े, वो पीसीसी अध्यक्ष हो या स्थानीय सांसद हो, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी सभी के साथ, सभी के विकास के साथ लड़ रही है, सभी जनता के साथ, सभी कार्यकर्ताओं के साथ। क्योंकि जिस मुद्दे को लेकर हम लोग जा रहे हैं भारतीय जनता पार्टी, हर जनता का विश्वास है कि अभी सात तारीख को जो बहुमत होगा उसमें सभी जनता के साथ एक साथ, सभी बहुमत के साथ हमारे भारतीय जनता पार्टी।
यानी पद भले जो भी हो लेकिन आत्मविश्वास बराबरी का है।
जी जी जी, आत्मविश्वास बराबरी का है, जनता के साथ है, जनता जहां भी जा रहे हैं रूबारूब हो रहे हैं, जनता का विश्वास है कि आने वाले तीन तारीख को पता चल जाए, पता चल जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी चित्रकूट विधानसभा में एक।
जनता से मुख्य बात आप क्या कह रहे हैं कि क्यों वो दीपक बैज को न दे करके आपको वोट दें?
जी, जनता से हम लोग रूबारूब होकर जा रहे हैं क्योंकि यहाँ जो भारतीय जनता पार्टी के जो घोषणा पत्र आया है उसको लेके जा रहे हैं। पिछला जो भारतीय जनता पार्टी के जो रमन सिंह की सरकार में जो हम लोग जो किए थे विकास के कार्य, रोड की रोड के काम हो, चाहे नल स्वास्थ्य स्वास्थ्य के हो, चाहे पानी की व्यवस्था हो, ये सब मुद्दे को लो, लोगों तक पहुंच रहे हैं और जनता के बीच में जाकर अभी का जो घोषणा पत्र है धा, धान का हो या अपना माताओं का प्रधानमंत्री आवास हो, और माताओं का जो जो पैसा का जो दस हजार।
आपके विधानसभा क्षेत्र की सबसे बड़ी समस्या क्या है, एक समस्या बताइए।
समस्या अपने यहाँ तो बहुत सारा है, समस्या को हल करने के लिए हम लगातार प्रयास कर रहे हैं कि जल का है, पानी की व्यवस्था है, सॉरी पानी का स्वास्थ्य लेकर जा रहे हैं, स्वास्थ्य का पानी का व्यवस्था लेकर जा रहे हैं लोगों तक, वही अब समस्या है हमारा।
कमल भंज जी, एकदम स्थानीय बात कर रहे हैं 508 करोड़ की तो बात ही नहीं कर रहे हैं ये।
जी जी। देखिए 508 करोड़ जो अभी एकदम से खुलासा हुआ, सडनली एक शॉकिंग भी था कि एक ड्राइवर के घर पे ये मौका मिला है। और ये दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि महादेव ऐप बहुत ज्यादा पॉपुलर हो चुका है, जैसे कि प्रधानमंत्री जी ने कहा, उन्होंने भी बोला था कि ऐसी बहुत सारी चीजें चल रही है कि जो घोटाले चल रहे हैं, इतने बड़े बड़े घोटाले। अब गौठान का घोटाला देख लीजिए आप, गौठानों में इन्होंने बोला दस हजार गौठान बनाएंगे, उन्नीस लाख कुछ कुछ आदर्श बनाए गए, आज दिन तक ये खबर नहीं आई गौठान में पैसे कहाँ गए, गौठान में गाय कहाँ गई, गौठान में वर्मी कंपोस्ट कहाँ गए। मैं तो खुद घुमा हूँ पांच पांच छह छह जगहों पे, सभी जगह पे ये स्थिति है कि आज दिन तक सिर्फ और सिर्फ करप्शन मिला।
जो आम जनता है यहाँ पर बैठी हुई है, ये माना जा रहा है कि इन सब आरोपों का जनता को कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। वो ये देखती है कि हमारे खाते में कितना आया, हमारा फायदा क्या हुआ। तो क्या आपको लगता है कि ये है और इसको एड्रेस कर पा रहे हैं आप लोग?
जी, एड्रेस बहुत अच्छे से कर पा रहे हैं। जैसे कि आपको पता है जब समर्थन मूल्य हमने दिया इकतीस सौ रुपए हो गया, साथ साथ पांच सौ रुपए जो गैस के लिए हमने किया, और ऐसी बहुत सारी योजनाएं जो महिलाओं के लिए हम लोगों ने किया, ये आने वाले समय में ये बहुत ज्यादा फायदा देगा। आपका कहना भी सही है कि उनके खातों में क्या जा रहा है। जैसे प्रधानमंत्री जी जब हमारे शायद धान का खरीदी की बात हो, अगर आप देखेंगे तो हमारा बाईस सौ रुपये डायरेक्ट चले जाता है, उनके डायरेक्ट जनधन खाता में डल जाता है। और जनधन खाता खुलवाया किसने? प्रधानमंत्री जी ने खुलवाया। तो डायरेक्ट जाने के बाद उनको फायदा मिलता है। जब हम थर्टी वन हंड्रेड बोल रहे हैं तो हम ये नहीं बोल रहे हैं कि हम इंस्टॉलमेंट में देंगे या हम रुक रुक के देंगे, हम बोल रहे हैं कि एक मुश्त में पैसा आपको मिल जाएगा। तो बहुत सारी ऐसी योजना जो डायरेक्ट हम उनसे बात करना चाह रहे हैं। और जैसे कि आप जानते हैं कि जो आपने एक प्रश्न पूछा हमारे प्रत्याशी से कि कौन सी ऐसी मूलभूत सुविधा है, प्रधानमंत्री आवास नहीं बन पाए। दूसरा सबसे मूलभूत सुविधा हमने बोला था हर घर को जल से जोड़ा जाएगा, मगर दुर्भाग्यपूर्ण बात है आज दिन तक पूर्ण कोई भी गांव में काम नहीं हुए। क्यों? क्योंकि राजहंस लगना था, राजहंस लगने के बाद जो ठेकेदार थे उनको ये काम करना था, आज दिन तक काम नहीं हो पाया।
बीजेपी की अगर सरकार आती है तो आप लोगों के अनुसार सबसे पहले तीन काम क्या होंगे जिससे कि आम जनता को लगे कि हाँ बीजेपी की सरकार कुछ कर रही है?
सबसे पहला हमारा काम रहेगा कि हम आवास, हमने आवास के लिए बहुत बड़े बड़े आंदोलन किए कि आवास हम सबसे महत्वपूर्ण हम पहुंचाएं। दूसरा हम पानी की सुविधाएं, क्योंकि पानी हमारे प्रधानमंत्री जी ने खुद कहा था कि हम सब घर पहुंचाएंगे, और दुर्भाग्यपूर्ण बात है काम वंचित है। ऐसा भी नहीं कि काम नहीं, ठेकेदार को पैसे नहीं मिले उसने काम छोड़ के चले गए। बहुत सारे ऐसे गांव, चाहे चित्रकूट विधानसभा हो, मैं अट्ठारह के अट्ठारह विधानसभा घूमा, आज भी तीन विधानसभा से आ रहा हूँ। सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बात यह है कि पीने का पानी नहीं है लोगों के पास, और वो पानी की सुविधाएं भी नहीं पहुंचाई जा रही है। और तीसरा जो है, जितने भी पीएससी के घोटाले हैं और जितने भी बड़े बड़े घोटाले हैं, जो आप, आप अभी आपने बता दिया पांच सौ का बता दिया, ऐसे बहुत सारे घोटाले हैं, इसके ऊपर जांच आज तक नहीं हुई। हम लोगों का यही मांग रहेगा कि उनकी जांच की जाए, और ये चीज प्रमुखता से हमारे गृह मंत्री जी एवं प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि ये होगा तो हम जरूर इसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। ये तीन सबसे महत्वपूर्ण विषय हैं जिसके लिए हम संघर्ष करेंगे। और धान जिसकी समर्थन मूल्य हमने बोला इकतीस सौ रुपए और उनके खाते में जाएंगे, ये सबसे महत्वपूर्ण बातें हैं जो कि हम जैसी हमारी सरकार आएगी तो ये चार पांच मुद्दों के ऊपर हम तत्काल काम।
कांग्रेस ये आरोप लगा रही है कि टाइमिंग आप लोग चुनते हैं, अमित शाह घोषणा पत्र जारी करते हैं और उसमें ही कह देते हैं कि भूपेश बघेल की नींद उड़ी हुई है ईडी से, और उसके दो घंटे बाद ये 508 करोड़ का खुलासा होता है।
देखिए, टाइमिंग का कुछ नहीं कह सकते क्योंकि अब घोटाले हुए हैं। अब
चुनाव के ठीक पहले, मतदान के ठीक पहले।
देखिए, विषय हमारे ऊपर नहीं रहती, एक एजेंसी है जो उसका निर्णय ले रही है। एजेंसी जिस हिसाब से डिसीजन देती है वो गृह मंत्री जी भी उसी समय लेंगे जब वो गृह मंत्री जी को खबर आएगी या उनको खबर इत्तला की जाएगी ऑफिसरों के द्वारा, तभी उस चीज की बात आती है। तो कांग्रेस तो हमेशा ये बात करती रही कि हम ये करते हैं।
रियल आंकड़ा क्या है, कितनी सीट?
देखिए, कोशिश हमारी पूरी है कि 12 की 12 हम जीते, जो हमारे बस्तर संभाग की जो 20 विधानसभा है, हम पूरी कोशिश है कि बीसों के बीस से जीते। और मुझे लगता है क्योंकि जो रुझान मुझे दिख रहा है, क्योंकि मैं इतने सारे, जैसे आप देखिए सुकमा गया था, आज मैं सुकमा में कोंटा विधानसभा में दौरे थे, दंतेवाड़ा में था, मैं कोंडा गाँव में था, आज बाय रोड इधर से आते हुए जा रहा था। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आने वाले समय में हम ज़्यादा से ज़्यादा सीटें लाएंगे और जैसे 12 की 12 सीटें नहीं थी पिछले बार, इस बार वैसी स्थिति नहीं रहेगी, हम ज़्यादा से ज़्यादा सीटें लेकर के आएंगे। भारतीय जनता पार्टी
आज आपके एक भाजपा के जो व्यक्ति की हत्या हुई है, क्या कहेंगे?
व्यक्ति की आज बड़ा दुख है कि वो गए थे एक कार्यक्रम के लिए और वो हमारे उपाध्यक्ष थे नारायणपुर मंडल के गुप्ता जी, वो हमारे बहुत अच्छे कार्य दिनेश गुप्ता जी, वो दुबे दुबे जी दुबे जी यहाँ से गए थे और वो कार्यक्रम करने गए थे। वो करीब करीब 35 किलोमीटर अंदर चले गए थे। अंदर जाने के बाद पता चला हाट बाजार में गए हुए थे, उनकी निर्मम हत्या हो गई। और आज दिन तक उसमें जांच चालू है क्योंकि अभी हुई है, ज्यादा टाइम भी नहीं हुआ, आधा घंटा 45 मिनट भी हमें खबर आई कि ऐसी हत्या हुई है। तभी पुलिस उसमें रिसर्च कर रही है, सर्च कर रही है कि उसमें क्या हुआ था। और बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि ऐसी घटना घटी। और सबसे हैरानी वाली बात इसमें जो हमें हमेशा नजर आई है कि क्यों भारतीय जनता पार्टी के ही व्यक्ति के ऊपर ऐसी हादसाएं होती रहती है।
कैमरामैन राजेश के साथ रविकांत, जगदलपुर।